नमस्कार वन इंडिया हिंडी में आपका स्वागत है आज 24 जिलाई है साल के साथवे महीने का ये 24 स्वा दिन इतिहास में अपनी एक खास चखा रखता है आज के दिन देश दुनिया में कई ऐसी घटनाएं हुई थी जिसे जानना आपके लिए बहुत जरूरी है तो आईए नजर डालते हैं आज के दिहास पर इस दिन 1911 में माचू पीचू के खंधरों की खोच की गई थी ये पेरू में एक प्राचीन इंका समझाता था और अब एक लोग प्रिय परेटन इस्थल है ऐसा माना जाता है कि इंका शास्कों के लिए ये समर रिट्रिट रहा है उनकी प्राचीन खोईंका शेहरों की तलाश में अमेरिकी खोचकरताओं का एक बैंड नहीं पहँचा बना दिया था क्योंकि कोई विशिश चिलिक जानकारी उनके साथ कभी नहीं जुड़ी थी मातहरी की सच्चाई आज तक एक रहसे बनी हुई है 1969 में आज ही के दिन अमेरिका के उप राच्ट पती रिचर्ड निकसन और सोवियत प्रथम सचीव निकिता क्रुशेव के लिए रसोई की बहस के रूप में प्रसित चर्चा की एक श्विंकला थी अमेरिकियों और सोवियत निक सांस्कृतिक आधान प्रदान को बढ़ावा देने के लिए प्रतेक वर्ष इस देश में एक प्रदर्शनी आयुजित करने का फैसला किया था जब निकसन ने अमेरिकी प्रदर्शन के आसपास खुरुशेव दिखाया तो सामेवाद और पुझिवाद के लाभों पर दो निताओं के पीच एक पहस छिड़ गई दो निताओं ने प्रदर्शनी में कई स्थानों पर तलवारे लहराई लेकिन किचन डिबेट ने अपना प्रसिध नाव एक कटवे मॉडल घर पर एक रसोई प्रदर्शनी से लिया जिसकी लागत 14,000 डॉलर थी पुझिवाद को छोड़कर ये दावा किया गया था कि एक संबान अमेरिकी कारकरता इस तरह के घर का खर्च उठा सकता है पहले आधुनिक धर्मशाला सेंट क्रिस्टोफर की स्थापना 1963 में इस दिद लंदन में डॉक्टर रुस्नी सौंडर्स द्वारा की गई थी इसने आधुनिक उप्शामक देखभाल और धर्मशाला आंदोलन के शुरुवात को चिन हिद किया महमा नवाजी से बिमार मरिज्दों को पूरा किया जाता है और उन्हें जीवन के अंध में उनकी भावनात्मक और अध्यात्मिक जरुदतों को पूरा करने के लिए उप्शामक देखभाल प्रदान की जाती है ये उन मामलों को लंबा करने के बजाए जीवन की गुरुवता को बढ़ाता है जिन मामलों में रोगियों को लंबे समय तक रहने की उम्मिद नहीं होती है इन खबरों में फिलहाले ताही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे है वन इंडिया के साथ